हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकर किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती हैं इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो paper आते हैं G.S का Paper, Cisad का Paper जो क्यो अबजेक्टिव होता है इसके बाद मेंं जो Mainz पर होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं Optional subject के Paper होते हैं, synerriely GS के Paper होते हैं, qualified nature वाले Paper होते हैं, language Paper होते हैं बहुत सारे subject के paper होते हैं और हर subject का paper आपका subjective होता है यानि कि आपको limited number of words में ये paper ये answers लिखने होते हैं कम से कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा अच्छे answers आपको लिखने होते हैं जिनकी proper training आपको मिलने ज़रूरी है इसके बाद आता है interview आए एस examination का interview तो पूरे इंडिया में काफी जादा famous है कितना tough माना जाता है personality, development, classes इसके लिए बहुत जादा सरूरी है students के लिए और इसी के साथ इसके paper में negative marking भी होती तो please answers गलत मत कीजिए गलत answer टिक मत कीजिए अगर आप question में बिल्कुल sure है तभी उस question को आप charm कीजिए उस question को attempt कीजिए otherwise negative marking से 0.1 negative marking से भी आपके ranking में काफी असर पड़ जाता है लखो ranking में असर पड़ता है तो इस चीज़ का please ख्यान दीजिए negative marking में बिल्कुल मत पड़िए तो दोस्तो आज हम बात करेंगे चेन्नाई की चेन्नाई जो की बहुत ही जादा अच्छा बहुत ही जादा खुबसूरत और बहुत ही जादा फेमस शहर है इंडिया का तमिल नाडू की राजधानी है जिसका पुराना नाम मदरास है करें लोगी से मदरास की नाम से भी जाते है और नया नाम इनका चेन्नाई है चेन्नाई में बहुत सारे बच्चे एक्साम की प्रप्रेशन कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रावल कर चाते हैं बहुत सादा टाइम लगाते हैं ट्रावल टाइम में एक अच्छे कोचिंग इस्टिट्यूट के तलाश में तो हम आपके लिए औरड़ी एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जहां आपने रांकिंग वाइस चैनिय के हर सबसे अच्छे इंस्टिट्यूट के बारे में जाना है जिसके एक लिस्ट आप यहां पर भी देख सकते हैं अच्छा है इसके अलावा इंसटिट्यूट की एक शॉट कट डीटेल और contact details हमने उसी वीडियो में एक shortcut में जानी है हर इंस्टियूट की उस एक वीडियो नहीं तो वहाँ वो वीडियो आप देख सकते हैं उस वीडियो का लिंक नीचे description box में मौझूद है इसके अलावा हर coaching institute की details already आपको एक वीडियो में अपलोड कर दी गई है जहां हर इंस्टियूट के बारे में एक वीडियो अपलोड की गई है और उस वीडियो में आप उस इंस्टियूट के बारे में in detail जान सकते हैं तो वो वीडियो भी आप हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं हमारे चैनल पर सारी की सारी वीडियोज अप्लोडिड हैं और मैं आपसे बस यही रिक्वेस्ट करूँगी कि जादर टैबल टाइम ना लगा करके आप अपने शहर में अपने घर के पास के कोचिंग इंस्टीट को जॉइन करकर इन बेस्ट कोचिंग इंस्टीट में से कामराज आईएस अकैडमी की जो की चेहने के हमारी रिसर्च के हिसाब से रांक नंबर फिफ्ट का सबसे अच्छा कोच इंस्टीट है इनके फीचर की बात करें तो इनके फीचर आपके सामने स्क्रीम पर मॉझूद हैं यह इंस्टीट आपको बहुत ही यूनीक वे में पढ़ाता है बहुत ही अच्छा इंस्टीट है इनकी जो फैकल्टी है वो फैकल्टी बहुत ही जादा अच्छी है और बहुत ही अच्छे वे में बच्चों को प्रॉपर गाइदेंस प्रवाइड करती है यानि कि बच्चों को जब जब doubt है, जितने doubt हैं वो सारे के सारे doubt आपके at a moment आपको clear करे जाते हैं और ये institute आपको online और offline दोनों ही तरीके से पढ़ने में help करते हैं यहाँ पर आपको prelims, mains और interview तीनों की ही stages wise preparation करवाई जाती है यानि prelims में सबसे पहले आपका कितना syllabus complete होना है उतने syllabus के बाद आपका test होगा, test के बाद क्या-क्या आपको problems आ रही हैं, उसके ओपर revision classes होगी देन आगे का syllabus complete किया चाहेगा prelims के लिए इसी तरीके से आपकी mains की भी preparations होती है और current affairs की आपको बहुत detail information दी जाती है डेली basis पर current affairs आपको यहां पढ़ाया जाता है और उसके test भी होते हैं, quizzes होते हैं क्यूंकि current affairs से related questions आपके mains में जरूर आती है current affairs के basis पर linked उसके history के या उसके future के या उसकी कांसी योजना चल रही है उस basis पर linked questions आपके mains में descriptive answer writing के लिए जरूर आती है तो उसी way में यह आपको कुछ पढ़ाती है, इनका study material भी बहुत ही ज्यादा अच्छा है बहुत ही अच्छे way में आपको यह पढ़ाती है, printed notes आपको provide किये जाते हैं online के लिए PDF notes भी आपको provide किये जाते हैं इसके अलावा interview के लिए आपकी personality development की classes भी होती है weekly basis पर आपके test होती है, revision classes होती है doubt session अलग से आपको यहाँ पर arrange कर कर दिये जाती है तो आप जान सकते हैं कि यह institute अच्छा है तो क्यों है इनकी details आपके सामने screen पर मौझूद है आप इन्हें visit कर सकते हैं, आप इन्हें contact कर सकते हैं और और जादा details के लिए आप हमारे page को भी visit कर सकते हैं हमारे page का link नीचे description box में मौझूद है तो thank you so much दोस्तों हमारी video देखने के लिए हमारी video को please please like कीजिए, share कीजिए, हमारे channel को subscribe कीजिए और bell बटन को press करना परिकुल मत भूलिए क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये videos लेकर के आती हैं मिलती हूँ अपनी अगली video में जहां हम बात करेंगे एक नई location की, एक नई video की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे तब तक के लिए अपने preparation को जारी रखिए all the very best for your preparations